हेलो फ्रेयन कैसे हो आप सब मैं आज तोस एक बाइफिर से आप सभी लोग का वेलकम करता हूं आप लोग के अपने यूटूब चैनल लेक्चर आप इंजिरिंग में तो आज हम कंप्लेट करने वाले हैं मसीन लर्निंग यूनिट वन और आपका पूरा यूनिट वन दो पार को लीजिए और जो लोग ट्रिवराओं गूरूप में वाट्सप गूरूप में नहीं जोइन तो उसका लिंक दिया गया है डिस्किप्सिन वाक्स में और कमेंड बोक्स में तो जा करके जोईन हो जाईए तो चलिए प्लास को स्टार्ट करते हैं बिना किसी देर किये अब इसके बारे में कर मैंने आपको पढ़ा दिया था मसेड लर्निग का अप्लिकेशन क्या होता है काहं खने मसेड लर्निंग का यूज किया जा रा है इसके बारे में कल आपका खत्म हो चुऊगा machine learning तो आज है मसेड लर्निंग का मडल क boys but United we are responsible learning और reinforcement learning और 나도 आ draw रहता है इसन ये कितने टाइप की होते हैं तो ये भी मैंने आपको परा दिया था तो आज हम पढ़ने वादे तीन कुश्चन जो कि बहुत इंपवर्टन है और इससारे कुश्चन प्रीवे सरी के हैं जो कि पिछले एकजाम में आया है और इस इस वेरी-वेरी कम्प्रीट तो चलिए क्लास को स्टार्ट करते हैं बिना किसी देर किए अब यहां देखिए यह कोश्चन बहुत इंप्वर्टन है तो कि यह कोश्चन जो आपके पिछले समेस्टर में आया हुआ है कि मसीन लर्निंग में लर्निंग सिस्टम को डिजाइन किजिए और इस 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 समिस्टर में तो लर्निंग सिस्टम डिजाइन में इसमें होते हैं टोटल पांथ स्टेप टोटल फाइट स्टेप होता है और इन सभी स्टेप के हेडिंग को आपको नोट करना है और जो बता होता है learning system design ए उसमें क्या करते है training data को या फिर training experience को इस में चूज करते हैं आप यह रहें और इसमें आपका होता है तीन attribute होता है इस पहले step में आपका तीन attribute होता है पहला आपका हो गया direct या फिर indirect feedback ठीक और दूसरा आपका होता है घर्णार mai नह Tipsा है की अगए है अगे की ढर्लत दिसेंपल होता है दिसे अपका ऑगए हैं और तीसरा क होता है डिस्त्रिव्यूटीड Σीमपल होता है तो पहुला आ अक्छिए हैं पहला है एक décousा टिसेंपल चेकर घेम का तो, पहला song पहले चेकर गेम, ताकि सब लोग बढ़ीया तरगी समझाई यहां आप लोग देख सकते हैं, हैं यहांफे different- loam करेंट तो direct training कई होता है इसमें हम नोट different 요ww टinkसा प्राइब को सब्सक्राइब करेंग में होता है तो इसमें से आपको correct moves को check कर जुआ। को चेकर करते हैं देखिए इसमें डिफरेंट डिफरेंट मूब होता है और इसमें से हम लोग करेक्ट मूब को चेक करते हैं किसमें डारेक्ट ट्रेनिंग में अब आगे देखिए इन डारेक्ट ट्रेनिंग यहां देखिए यह आपका है इन डारेक्ट ट्रेनिग इसमें क्य होता है मैंने क्या बताया कि चेकर गेम में डिफरेंट डिफरेंट स्टेट होता है तो इसमें लोग क्या करते हैं इसमें सबसे पहले हम लोग सेक्वेंस आप स्टेप को लिखते हैं यानि कि पहले माले जी मैंने इसको लिखा फिर माले जी इसको लिखा फिर माले जी इसको ल झी आहा मिला है तो वो हमारा होता है इनडारेक्ट ट्रेणि魚ANS यानि कि क्या हमेड जीत मिल रही है या फिर यहां पर हार मिला है तो यहांज होता है इनडारेक्ट ट्रेणिग इसमें सबसे पहले हम लोग sequence आप step को लिखते हैं देखे इसमें different होता है state होता है तो हम लोग क्या करते हैं इसमें sequence आप step को लिखते हैं कि मैंने इसको पहले इसको लिखा फिसको लिखा फिसको लिखा फिसको लिखा और लिखने के बाद हम लोग यहां पर चेक करते हैं कि हमें सक्षिन मिल ला है कि नहीं मिल ला है तो यह आपका हो गया indirect training अब आगे देखिए अब यहां देखिए स्टेप अब फेले में जो यहां पर रव्य होता है अब यहां देखिए डिगरिगरि क्या होता हूँ तो जो भी यहां हमने ने ट्रेणि दिया उसको direct इंडिरेक्ट तो learner कितना सीखा कितना चेक कंट्रो किया तो आप tr double क्या होता है यानि कि जो भी हमने यहां पर training example दिया तो learner यहां पर कितना सीखा कितना याद किया और कितना एक control कर पा रहा है तो यह आपको हो गया degree आप यहां रखिए यहां मैं एक टीचर का और एक चेकर गेम का लिया है तो यहां चो learner है यह अपने teacher के उपर यहां तो depend हो सकता है और इससे teacher से पूछे का बार बार कि right move क्या होगा right move क्या होगा यानि कि इन बाक्स में right move क्या होगा teacher से पूछे का बार बार या तो ऐसा हो सकता है कि learner यहां पर सीख लिया learner यहां पर इतना सीख लिया कि teacher के पूछे बिना यह खुदी यहां पर तैक कर पा रहा है कि राइट मूग क्या होगा राइट मूग क्या होगा यानि कि लर्णर ने या तो टीचर के पड़िपन होगा या लर्णर खुदी इतना सीख चुका कि लर्णर खुदी यहां पर तैक कर पा रहा है कि राइट मूग क्या होगा यानि क इसकी thinking या इसका performance system का यहां पे improve हो जा रहा है तो यह आपका हो गया degree और यह आपका हो गया degree का example अब यहां देखिए तिसरा attribute आपको था distributed simple distribution sample था अब क्या होता है distributed simple यानि किसमें हम लोग training experience ज्यादा देते हैं यहां पे जो training experience होता है ज्यादा देते हैं ताकि हमें system के performance है हमारे system का performance improve हो पाए तिया आपका होता है distributed simple इसमें हम लोग training experience ज्यादा देते हैं किसको system को ताकि system का performance improve हो पाए system का performance यहां पे improve हो पाए अब अब यहां देखिए यह एक्जामपर है चेकर गेम का चेकर गेम का इसमें क्या है कि अगर मैं लर्णर को ज्यादा एक्सपीरियंस देता हूँ ज्यादा यहां पर ट्रेनिंग एक्सपीरियंस देता हूँ तब क्या होगा यह जब खेलेगा human checker champion में तब यहां पर इसकी जीत ह अब आगे देखिए step number 2 आपका होता है target function को चूज करना target function को चूज करना इसमें हम लोग देखते हैं क्या is कि हम लोग determine करते हैं कि system जो है है, choosing the target function. अब यहां दो कि एक झामपल, checker game का वही है, अब आप दिख सकते हैं, यहां पर कयी सरा different different neap state है, different new move ने हैं, तो मेरा यहां क्या होता उद्धिष? कि मैं समय से सबसे, जो best move होता है, best move, वो मुझे choose करना है, ताकि हमारे हैं जीतो. तो चेकर गिये में आप देखिए बहुत ही ज़्यादा है है मूव है और इन सभी मूव में से हमारे हैप के वल एक ही उद्दिश होता है कि हमें यहाँ पे बेस्ट मूव कोचेक करना है ताकि हमारा जीत हो अब यहां देखिए वही यहाँ पे एक्जामपल में लिखा गया है कि in play checker it need to learn to choose the best move among these legal moves ताकि हमारा यहाँ पे जीत हो जाए तो यह आपका step number two choosing the target function यानि किसमें लोग target function को choose करते हैं जिससे हमारा जीत हो यहाँ पर example आपका होगी है अब आगे देखिए अब यहाँ देखिए step number three choosing representation फार्दी target function यानि कि target function को represent करने के लिए हमें किस type का format या फिर choose करना होगा या फिर use करना होगा अभी मैं बताए आपको step number two में कि choosing target function choosing target function अब आपका तिसरा step है किस target function को represent करने के लिए इस target function को represent करने के लिए हमें किस type का format यूज करना होगा आप यहाँ देखिए वह format यहाँ दिया गया है जैसे कि linear equation hierarchical graph representation tabular form तो इस format का यूज करके हमारे पास बहुत ज़्यादा move होता है देखिए हमारे पास यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा move होता है तो इस format का यूज करके हम लोग यहाँ पे best move को choose करते हैं best move को choose करते हैं जिससे हमारी क्या हो जीत हो हमारे success में क्या हो increment हो जिससे हमारा success rate यहाँ पे increment हो increase हो अब है लिए कि इस format का use करके हमने best move को यहाँ पे पालिया बेस्ट मूब को पा लिया अब इस बेस्ट मूब को कौन यहां पर चलाएगा तो नेक्स्ट मूब फंक्शन यहां पर बेस्ट मूब को या फिर लिगल मूब को चलाएगा अब यहां देखिए एक्जामपल जैसे यहां हो गया चेस मसीन तो चेस मसीन के पास होता है चार अल् इससे क्या हो इसकी विक्ट्री हो सके इसकी जीत हो सके तो यह आपका हो गया choosing representation अब आगे देखिए step number 4 यहाँ देखिए step number 4 आपका है कि choosing function approximation algorithm यानि कि इसके function के लिए हमें किस type का यहाँ पे algorithm को choose करना पड़ेगा देखिए तो step number 4 में हम लोग करते हैं learning algorithm को यहाँ पे choose करते हैं तो learning algorithm को choose करने के लिए यहाँ पे होता है 2 step पहला आपका होता है estimating training value estimating training value और दुसरा आपका होता है adjusting weight देखिए मैं एक बाद फिर से बोला हूँ कि learning algorithm को choose करने के लिए यहाँ पे होते हैं 2 step पहला आपका होता है stem rating training value और दुसरा आपका होता है adjusting weight होता है तो यह आपका हो गया step number four जिसमें हम लोग क्या करते हैं learning algorithm को choose करते हैं अब आगे देखिए step number five जो किया हो आपका होता है final आप यहां देखिए learning system designing में पच्छबा step आपका होता है final step यानि कि step number five में हम लोग system को design करते हैं learning system को इसमें design करते हैं तो यह आपका होता है final step होता है जिसमें हम लोग learning system को design करते हैं अब यहां देखिए step number five में यहां फोते हैं चार parameter होते हैं पहला को हो गया experiment generator और दुसरा को हो गया performance system अब तिसरा को होता है critic होता है और चौथा को होता है generalizer अब यहां देखिए इन सभी का काम कैसे होता है और कैसे यहां पे learning system design होगी अब यहां देखिए performance system क्या होता है तो performance system को जो भी task दिया जाएगा या जो भी problem दिया जाएगा उस problem की यह solve करेगा कौन अब problem करो से आएगा problem जो है experiment experiment generator के पास आएगा किसके पास performance system के पास जो भी problem आएगा यह उसको solve करेगा तो जो यहां problem आ रहा है experiment generator के पास तो performance system का यह problem क्या होता है इनपूट होता है और इसको performance system output की रूप में देता है क्या solution trace या फिर gaming history देता है अब जार रखिए जब performance system देता है पूरे history को gaming को तब यहां पे जो क्रिटिक होता है उस पूरे गेम के history को लेता है, यानि कि कितनी बारें हुआ जीत हुई, कितनी बारें हैं Cleans, इस सारा पूरा history कोन लेता है? kritik लेता है input की रूप में अब यहां देखिये जब यहां Onion गेम के history को ले लिया तब इसन एहां पे produce किया-ícia ट्रेनिंग जामपल को इसने जेनरेट कर दिया तो क्रिटिक का ही हो गया आउटपुट अब यहां देखिए तब यह क्रिटिक का आउटपुट जो यहां पर ट्रेनिंग जामपल है यह जाए कि इसके पास जेनलाइजर के पास जाएगा अब यहां देखिए अब जो यहां प function को estimate करता है from a batchむ AI इस derivation करता है अब यहां पी यह hypothesis hypothesis जा है किसके पास 인 와 और experiment generator को daire गाएगा और experiment generator क्या है इसका है iso his I allega up θ 123.01 इसका input 322 IP आप इलिख्योप इस hypothesis मी जो भी problem है यहाँ आपर experiment नहीं पर गरीगा इसमें जो इसको solve कर देगा फिर यहां पर गेमिंग जाएगी यहां पर जाए क्रिटिक पास और क्रिटिक पाज जाएगी जनलाइजर के पास फिर यहां पर हाइपोथिसिस तो इसी प्रकास यहां पर cycle चलती रहती है तो यह आपका हो गया step number five इसमें हमों क्या करते हैं learning system को डिजाइन क अगर देखिए अगला question अब देखिए अगला question आपका है कि machine learning में क्या कहां पर कमिया आती है क्या कहां पर issue आता है जो कि बहुत ही important है this is the very very most important for your submission तो आप लिखेंगे कि देखिए machine learning में जोहां पर आता issue वो क्या है पूर quality of data यानि कि machine learning के process में अगर आप देखेंगे तो data का बहुत ही महत्रपून रोल होता है क्योंकि अगर machine learning process में अगर machine learning process में अगर इसको good quality data मिलेगा कि इसको machine learning process में तभी क्या करता है आपके output को यानि कि इसका output होगा इसको enhance करेगे increase करेगे और जोभी यहां पे unwanted चीज़ रहेगा उसको यह remove करती है देखिए मसीन लर्निंग प्रोसेस में जब यहां पर good quality का data good quality का data दिया आता है कि इसको machine learning को तो जिसमें होता है unwanted feature इसको remove करता है जो भी हाँ होता है missing value होता है इसको filtering करने का काम करता है ठेक और यहां देखिए और good quality का data good quality का data हमारे output को enhance करता है और जो भी हाँ होता है unwanted चीजें उसको remove करता है तो अगर आप देखेंगे कि हमारे machine learning process में good quality का data यहां पे absence होता है तो यह आप लिखेंगे this is the major missing of the machine learning that is the poor quality of data अब आगे देखिए अब यहां देखिए machine learning का अगला इसू वह आपका है under fitting आप दी training data यह क्या होता है इसको हम लोग पढ़ेंगे पढ़ेंगे पर डीप में unit 2 में अब यहां देखिए under fitting आप दी training data क्या होता है यानि कि जब system को या फिर जब machine learning model को कम data दिया आता है तो उसे बोला आता है क्या अब यहां देखिए अगर आप machine learning model को machine learning model को एक सकड़ मशीन learning model को अगर आप कम data देते हो तो जो यहां पर system की accuracy है यहां पर destroy सिस्टम की accuracy यहां पर destroy हो जाएगी यानि कि यहां पर क्या आएगा in accurate आएगा अन्दर्फीटिंग आप दी ट्रेनिंग दे यज़ादा दीटा दिया आता है तो उसे बोलाया था क्या ओर फिटिंग अप्टीरिंग डेक अब याद कि अगर मैंने मसीन लेंग अगर मैंने मसीन लेंग मॉडल को ज्यादा डेटा दिया तो हमारे पर्फार्मेंस पे नगेटिव इफेक्ट देगा तो उसे आप बोलेंग यानि कि मैंने यहां पे machine learning model को massive amount of data दे दिया, यानि कि large amount में data दे दिया, जिससे हमारे performance पे negative effect आएगा, अब यहां देखिए, जैसे आप machine learning model को ज्यादा data देती हो, यानि कि overfitting data देती हो, तब क्या करेगा, यहां पे noise capturing होने लगेगा, और यहां पे data का accuracy है, यहां पे destroy हो जा अब यहां देखिए, example को दिया गया है, कि हमें यहां पे machine learning model को यहां पे create करना है, जो cat, rabbit, dog और tiger है, इन चारों में different बताए, देखिए, different को बताए, तो मैंने आप दिया, बहुत ही जादा data दे दिया, जैसे कि, steering data में, मैंने आप दिया, 1000 cat, 1000 dog, और 1000 tiger को दे दिया, और यह यहां देख रहे हैं, कि यहां जो cat, और rabbit है, इन दोनों यहां probability है, बहुत ही ज्यादा हो लाएगा, यानि कि यहां प्रफार्मेंस आपके system की, यहां पिलो हो जाएगी, क्योंकि आपने यहां पे ज्यादा data दे दिया, तो जब मैं system को बहुत कम data दे रहा हूं, और जब मैं यानि कि हमें यहां पे maintain करने क्या सकता है, किसमें data में, तो आपको हो गया machine learning issue, overfitting आप दे training data, अब आगे देखिए, अब यहां देखिए, machine learning का अगला issue, वह आपका है, machine learning यह complex process, यानि कि, जब हमके system को design करते हैं, जब हमके system को design करते हैं, तो इसमें हम लग बहुत यादा training data डेते हैं, machine learning के design में, अब इसमें क्या होता है, training data में, इसमें बहुत यादा complexity होती है, यानि कि, इसके process में, जो हम लोग यूज करते हैं, क्या, math, medical, calculation, यह भी आपका बहुत ही complex level का होता है, यानि कि machine learning के process में, बहुत ही ज़्यादा error आता है, क्योंकि machine learning के design में, हम training data को डेते हैं, तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, hence, there are high chance of error, which make the learning complex, क्योंकि यहाँ पर learning बहुत ही complex होती है, क्योंकि हम लोग यहाँ पर large amount में, training data को डेते हैं, system के designing में, और यहाँ पर, जो use होता है, math, medical, calculation, यह भी आपका बहुत ही complex level का होता है, तो यह आपका हो machine learning का issue, यानि कि machine learning is a complex process, अब आगे देखिए, अगरा question आपका है, कि well-powered learning problem क्या होता है, यानि कि इसमें क्या-क्या problem आती है, learning में क्या-क्या problem आती है, और इसको improve करने के लिए, यहाँ होते हैं, तीन feature, या फिर तीन parameter होता है, पहला आपका होता है task, दूसरा performance measure, और दूसर आपका होता training experience, तो task को मैंने हाँ पे repaint किया T से playing checker, यानि कि checker को play करना, वो आपको गया task हो गया, और दूसरा आपका है performance measure, इसको मैंने हाँ P से repaint किया, आप game में कितनी बार जीते हो, उसका % निकाल लो, और आप इसी प्रकास से performance को measure कर सकते हो, यानि कि आप game में कितनी इसको मैंने हाँ पे P से repaint कर दिया, अब यहाँ देखिए, अगला आपका है training experience, इसको मैंने हाँ पे E से repaint कर दिया, यानि कि आप gaming को बार बार खेल करके training कर सकते हो, या फिर practice कर सकते हो, तो यह आपका हो गया, well, post, learning, जो कि बहुत important है, कभी-कभी two mark में question पूश लिता है और एक question जो है, पिछले साल आया था, पिछले semester में आया था, तो आज आपका unit 1 पूरा का पूरा complete हो चुगा, और यह आपका है part 2 lecture, कल से start करेंगे हम unit 2 machine learning, तो आज के लिए बस इतना है, thank you